मेरे पास पाँच हैं, मैंने एक टर्म बोली मेरे पास पाँच हैं। अब आपके दिमाग में हज़ारों सवालात उठने स्टार्ट हो गए। मैं फिर कहता हूँ मेरे पास पाँच हैं, आप कहेंगे भाई क्या पाँच हैं, पेन पाँच हैं, नंबर पाँच हैं, सिक्के पाँच हैं, चश्मे पाँच हैं, दाढ़ियाँ पाँच हैं जो नकली लगा के बैठा हूँ ना, by the way this is original. आपके पास क्या पाँच हैं, घड़ियाँ पाँच हैं, क्या पाँच हैं, ठीक है। मैं कहता हूँ मेरे पास पाँच हैं। तो इसी तरीके से mathematics के अंदर अकेला नंबर कुख कुछ नहीं होता, कख नहीं होता, कख कुछ जो भी है कुछ नहीं होता। नंबर्स के साथ आप units ज़रूर बताते हैं। Units क्यों होते हैं और किस तरीके से होते हैं, इनकी भी आगे एक पूरी कहानी है। कभी उसको आप लंबाई में बताते हैं, चौड़ाई में बताते हैं, उसका यूनिट होता है। यूनिट से मुराद होता है वो किस तरीके से मेजर की गई है चीज़, काउंट की गई है, उसकी Geometry की फाउंडेशन क्या है। मेरे पास पाँच तो हैं लेकिन क्या हैं, मेरे पास चार हैं क्या हैं, मेरे पास तीन हैं क्या हैं। सो I have to know कि वो क्या चीज़ें हैं जो मेरे पास हैं और मैं जिनके बारे में बात कर रहा हूँ। Let's talk about measurement and geometry foundations. Units of measurement हमारे पास कौन-कौन से होते हैं? Length, mass, volume and time. Usually ये चार चीज़ें होती हैं जो बहुत ज़्यादातर यूज़ होती हैं। टाइम सीरीज़ के प्लॉट में टाइम बहुत ज़्यादा होता है, वॉल्यूम होता है हुजम किसी चीज़ का, length होती है कितनी लंबाई है, मास होता है कि कितना वेट है या क्या मास है। इसके बारे में हम बाद में डिस्कस करेंगे, फिजिक्स में होती है ये चीज़ें, but for now units of measurements are use to quantify physical quantities. जो चीज़ें एग्जिस्ट करती हैं फिजिकली, फिजिकली यानी जिसको आप फील कर सकें। Length is measured in metres, centimetres, feet etcetera. Mass in measured in kilogram, pounds, और volume is, volume is measured in litres और gallon, and time in second, minute and hours. लेकिन आप कहते होंगे भाई नहीं, जो length है मीटर्स में, सेंटीमीटर्स में, फीट वगैरह में तो होती है, लेकिन फिर आते हैं यूके वाले, उनके अपने units हैं माइल्स के अंदर, ठीक है। फिर आते हैं यूएसए वाले जो कहते हैं कि टू फुटबॉल स्टेडियम्स के इक्वल फलानी चीज़ है, तो वो क्या करते हैं, वो बेसिकली उन्होंने अपने units बनाए हैं। But there are few unit types जिसमें मैट्रिक एंड imperial units हैं। The metric system uses units like metres, litres, grams, kilograms, litres, millilitres, metres, kilometres, something like that, ठीक है। While in imperial system units like feet, gallons and pounds, ये इस तरह आते हैं। तो आपकी असाइनमेंट ये है, आपने देखना है कि मैट्रिक और imperial units, imperial units कौन-कौन से होते हैं और क्या होते हैं। By the way, unit conversion एक सिस्टम होता है जिसमें आपको पता होना चाहिए कि एक फीट में कितने इंचीज हैं, या छोटे यूनिट से बड़े यूनिट में कैसे जाना है, या बड़े यूनिट से छोटे यूनिट में कैसे जाना है। एक मैं सवाल पूछता हूँ, मेरा वेट 28 किलोग्राम है, I am just giving an example.
तो ये कितने ग्राम होते हैं 28 किलोग्राम में? You should know kilo का क्या मतलब है, how to convert 1 kilogram into grams, कितने ग्राम्स के इक्वल होता है 1 किलोग्राम, किलो किसे बोलते हैं, ठीक है, पीटा किसे बोलते हैं, गीगा किसे बोलते हैं, मेगा किसे बोलते हैं, ये सारे units आपको पता होने चाहिए। यूजुअली ये फिजिक्स, फिजिसिस्ट, फिजिसिस्ट का काम होता है जो, अ, फिजिक्स पढ़ते हैं, लेकिन as a data scientist you have to learn these things, आप इससे जान नहीं छुड़ा सकते। Unit conversion involves changing a quantity expressed in one set of unit to another set of units using a conversion factor. For example, convert 5 kilometers to miles by multiplying 5 by the conversion factor of 0.621371. या तो आप इनको रट्टा लगा लें जो कन्वर्जन फैक्टर्स हैं, या आप इनको कैलकुलेट करना जान जाएं कि किस तरीके से कैलकुलेट होते हैं। एक तरीकाकार जो बहुत आसान है कैलकुलेशन का भी आपको बताता हूँ। मैं यहाँ पे गूगल पे जाता हूँ और वहीं पे जाके बोल देता हूँ कि जनाब वन मेरा जो 28 किलोग्राम इन ग्राम्स, तो यूनिट कन्वर्जन आपके पास लें जनाब 28,000 ग्राम्स के बराबर है, ठीक है। तो गूगल में भी है, ये आपके फ़ोन्स के अंदर भी आ चुका है, तो आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं है। But if you know the science behind unit conversion you should be very proud of it. क्यों? क्योंकि यार जब data science पे बात हो रही है ना, तो जब अक्सर औकात आप प्रेजेंट कर रहे होते हैं कोई चीज़, तो आपको दो तीन तरीक़ों से प्रेजेंट करनी होती है। मैं एक मिसाल देता हूँ। मेरे पास एक डेटा आया अमेरिका का, और वो कहते हैं कि जी आज टेम्परेचर, टेम्परेचर जो है वो 130 डिग्रीज़ है। इतना कह के बात छोड़ दी उन्होंने। अब आप खुद अंदाज़ा लगाएं कि मेरे जैसा बंदा जिसे पता है कि 100 पे तो पानी बॉयल होने लग जाता है, ये 130 डिग्रीज़ कह रहे हैं। देन फट से मुझे कल्चरल पर्सपेक्टिव उनका याद आया कि they count in degree Fahrenheit. Fahrenheit के अंदर और आम यूनिट के अंदर फ़र्क होता है। फॉर एग्जांपल अगर मैं 96 डिग्रीज बोल रहा हूँ तो it should be in Fahrenheit, तो आई हैव टू नो कि फ़ारेनहाइट को डिग्री सेल्सियस के अंदर कैसे कन्वर्ट करना है, ठीक है, degree Fahrenheit versus degree Celsius. तो इसको अगर मैं लिखूं, फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे गूगल के अंदर लिखता हूँ, uh, just right here, for example I I would say 96 degree Fahrenheit to Celsius, तो ये मुझे फ़ौरन से बता देगा ये 35 डिग्री है, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे 130 लिखूं, ये मुझे बता देगा कि this is minus one degree Celsius, sorry 130 लिखूं तो ये 54 डिग्री के इक्वल है, ठीक है। तो हो सकता है कि ये 54 डिग्री सेल्सियस है जो ये इस तरीके से। अगर मैं 27 लिखूं तो क्या होगा, मेरे पास minus two point seven seven है, यानी कि 27 डिग्री उनके, हमारे minus two point seven minus में टेम्परेचर। और इक्वेशन भी अभी आपको नीचे फॉर्मूला के थ्रू नजर आनी स्टार्ट हो गई है। So it would be very easy, अगर आप यहाँ पे 1 लिखें तो आपको पता चल जाए, या यहाँ पे 1 लिखें तो आपको पता चल जाए।
इसका मतलब ये हुआ कि तैंतीस इशारिया आठ degree Fahrenheit is equal to one Celsius, लेकिन जैसे मैं पचास लिखता हूँ तो वो दस के इक्वल हो गया। So there is no kind of, uh, doubling scale और रेशो एनीथिंग here कि आप ये नहीं कह सकते कि तैंतीस इशारिया आठ एक डिग्री के है तो चौंतीस कितने के हुआ। लेट्स सी, ये हमारे पास चौंतीस जो है वो वन पॉइंट वन वन के होगा। So you need to follow this equation, जिसका मतलब है degree Fahrenheit minus thirty two divided by, uh, multiplied by five by nine, तो फिर हमारे पास डिग्री सेल्सियस आता है। तो ये इक्वेशंस या आपके पास कन्वर्जन फैक्टर्स होते हैं। कन्वर्जन फैक्टर क्या होते हैं? You need to find some conversion factor जब भी आप किसी यूनिट को दूसरे यूनिट के अंदर कन्वर्ट करना है। फॉर एग्जांपल किलोमीटर को माइल्स के अंदर अगर करना है, you just need to convert that into point six two something, ठीक है। अगर आप Geometry को देखें तो उसके अंदर पॉइंट्स होती हैं, लाइंस होती हैं, एंगल्स होते हैं, ठीक है। फॉर एग्जांपल हमारे पास अगर ट्राई एंगल्स हैं तो वो क्या होती हैं? थ्री साइडेड पॉलीगॉन्स। तो फिर हमारे पास आते हैं क्वाड्रेटरल्स, फिर हमारे पास आते हैं सर्कल्स, फिर हमारे पास आते हैं parameter and area, perimeter and area, फिर हमारे पास सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम आ जाते हैं, and then we see a lot of other things जो हमारे पास डिफरेंट वेज में चीज़ें जो हैं वो हम Geometry के अंदर देखते हैं। अब Geometry और units क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि units जो हैं वो मिल के ज्योमेट्रीज क्रिएट करते हैं। से फॉर एग्जांपल मेरे पास एक ट्राई एंगल है जो एक एक किलोमीटर के रीजन पे बनती है, तो इसका मतलब है मुझे यूनिट ज़रूरी है कि कितना एरिया एक साइड कवर कर रही है, कितना दूसरी साइड, कितना तीसरी साइड। सो इस वजह से Geometry के लिए भी यूनिट बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसे mathematics के अंदर है, ठीक है। So triangles are three sided polygons characterized by three edges and three vertices, ठीक है। एजेस एंड वर्टिसेस क्या होते हैं we will see. The sum of the interior angle in a triangle is always 180 degree. तो ये Geometry की बातें हैं, लेकिन just to let you know कि बेसिक आपको पता होनी चाहिए कि तीन एंगल्स होते हैं, यहाँ पे स्क्वायर्स, रेक्टेंगल्स, पैरेललोग्राम होते हैं, फिर आपके पास सर्कल्स आ जाते हैं जिनका सरकमफ्रेंस होता है, पेरीमीटर्स होते हैं जिनकी length वगैरह आप चेक करते हैं, सरफेस एरिया आप कैसे कैलकुलेट करते हैं, you have to take square of something. So ये आप खुद से रीड करेंगे ताकि आपको इनकी बातों की समझ आ सके। यूनिट कन्वर्जन ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, Geometry भी इंपॉर्टेंट है। जो लोग ख़ास तौर पे थ्री डी एनिमेशन की तरफ जाना चाहते हैं, जो लोग ए आई का यूज़ करना चाहते हैं थ्री डी एनिमेशन की तरफ, जो, अ, वी एफ एक्स की तरफ जाना चाहते हैं, जो लोग Geometry का यूज़ करके जी I S, अ, यानी कि जियो स्पेशल डेटा एनालिसिस की तरफ जाना चाहते हैं कि आप सैटेलाइट से डेटा लें और मैपिंग की तरफ मूव करें, आपके लिए Geometry लर्न करना ज़रूरी है। बाकी लोगों के लिए सिंपली आप इसको एक दफ़ा गो थ्रू कर लेंगे, that would be enough for you. अभी तक अगर आपने इस लेक्चर को लाइक नहीं किया, शेयर नहीं किया, सब्सक्राइब नहीं किया, तो I recommend you guys please do it, please. मिनता नहीं पा रहे हैं, I am just giving you a chance to get all the videos every day. Okay, तो ये हमारे पास आ गया जनाब यहाँ तक का डेटा।